नमस्कार दोस्तों, Special education Screen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटीज़ यानी कि दिव्यांगता के प्रकार के बारे में। तो दोस्तों, दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016, जिसे हम RPWD Act 2016 बोलते हैं, उसके अनुसार 21 प्रकार की दिव्यांगताएं होती हैं। दोस्तों, आपको ये भी जानना जरूरी है कि पहले ये 7 प्रकार की होती थीं, जिन्हें RPWD Act 2016 में बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। तो दोस्तों, ये हैं वो 21 प्रकार की दिव्यांगताएं जिनके बारे में हम एक एक करके विस्तार से जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहली disability है ब्लाइंडनेस, जिसे हम हिंदी में दृष्टिहीनता बोलते हैं। तो एक जो दृष्टिहीन व्यक्ति होता है वो देखने में असमर्थ होता है, यानी जिसको हम पूर्ण दृष्टिबाधित बोलते हैं, जिसको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है, उनको हम ब्लाइंडनेस की कैटेगरी में रखते हैं। दृष्टिहीनता के कारण कौन-कौन से हैं? तो ये जन्मजात भी हो सकता है और ये दुर्घटनावश भी हो सकता है, यानी कोई एक्सीडेंटल केस भी हो सकता है जिनमें उनकी आंखों की दृष्टि चली गई हो, या फिर वो जन्मजात भी हो सकता है। एक अनुमान के अनुसार दुनिया भर में लगभग 39 मिलियन लोग जो हैं वो दृष्टिहीन हैं, यानी ब्लाइंड हैं। तो 39 मिलियन लोग जो हैं वो ब्लाइंड हैं और 90% जो ब्लाइंड लोग हैं वो विकासशील देशों में रहते हैं, यानी कि जैसे भारत हुआ, ऐसे 90% लोग जो दृष्टिहीन हैं वो भारत जैसे देशों में रहते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और दूसरी प्रकार की दिव्यांगता है लो विजन, जिसको हम बोलते हैं अल्प दृष्टिबाधित। तो अल्प दृष्टिबाधित का मतलब होता है जो व्यक्ति पूर्ण रूप से देखने में अक्षम होते हैं, यानी कि जिनकी आंखों में अभी भी कुछ मात्रा में दृष्टि उपलब्ध होती है और वो कुछ मात्रा में देख सकते हैं, उन्हें हम अल्प दृष्टिबाधित यानी लो विजन की कैटेगरी में रखते हैं। इसको मापने के अलग-अलग तरीके होते हैं जिनके आधार पर बची हुई दृष्टि को यानी कि बचे हुए विजन को मापा जाता है। एक अनुमान के अनुसार दुनिया भर में लगभग 246 मिलियन लोग लो विजन से पीड़ित हैं। तो दोस्तों, तीसरी प्रकार की जो दिव्यांगता है वो है कुष्ठ रोग, यानी कि लेप्रोसी क्योर्ड पर्सन जिसे हम बोलते हैं, उनको इसकी कैटेगरी में रखा गया है। कुष्ठ रोग को हम हैंसन रोग भी बोलते हैं और ये एक बहुत ही पुरानी संक्रामक बीमारी है जो कि माइकोबैक्टीरियम लेप्राई नामक बैक्टीरिया के कारण होती है। दोस्तों, ये जो है ये मुख्य रूप से त्वचा, आपके गले की नली और आंखों को प्रभावित करती है, जिसमें हाथ पैरों की उंगलियां गलने लगती हैं, कटने लगती हैं, उनको हम कुष्ठ रोग के अंतर्गत रखते हैं। दोस्तों, ये जो रोग होता है ये प्रारंभिक अवस्था से लेकर वृद्धावस्था तक यानी ओल्ड एज तक सभी उम्र में होता है और इसका इलाज संभव भी है, जिसको हम मल्टी ड्रग थेरेपी कहते हैं, उसके साथ इसका इलाज संभव है।
तो दोस्तों, चौथी प्रकार की दिव्यांगता है हियरिंग इंपेयरमेंट, यानी कि जिनको सुनने में प्रॉब्लम होती है उनको हम हियरिंग इंपेयरमेंट की कैटेगरी में रखते हैं। तो दोस्तों, इसके भी दो पोर्शन डिवाइड कर दिए गए हैं, पहला है आपका डेफ, दूसरा है हार्ड ऑफ हियरिंग, ठीक है। तो डेफ का मतलब ये होता है जिनके दोनों कानों में स्पीच फ्रिक्वेंसी में 70 डीबी एच एल से ज़्यादा हानि होती है, यानी कि जिनको 70% से ज़्यादा हियरिंग लॉस होता है उनको हम डेफ की कैटेगरी में रखते हैं। और हार्ड ऑफ हियरिंग जिसे हम बोलते हैं, जिनके दोनों कानों में स्पीच फ्रिक्वेंसी में 60 डीबी से 70 डीबी तक मतलब जो हियरिंग लॉस होता है उनको हम हार्ड ऑफ हियरिंग कहते हैं। अगर हम बहुत ही सरल भाषा में कहें तो डेफ का मतलब ये हो जाता है कि जिनको बहुत ही कम, बहुत ही कम सुनाई देता है, और हार्ड ऑफ हियरिंग का मतलब अगर हम समझें जिनको बहुत ही थोड़ा सुनाई देता है, जो कि कान की मशीन लगाने से उनको रिकवर हो जाता है और वो अब पहले की तरह सुन सकते हैं। तो दोस्तों, पांचवें प्रकार की disability है लोकोमोटर disability, जिसको सभी लोग जानते हैं, यानी कि हाथ पैरों की समस्या, जिनको एक जगह से दूसरी जगह जाने में समस्या होती है, उनको हम लोकोमोटर disability के अंतर्गत रखते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें हड्डियों, जोड़ों और मांसपेशियों से संबंधित दिव्यांगता हो जाती है और इसमें जो है व्यक्ति का मूवमेंट जो है वो रुक जाता है, जैसे कि चलना, हाथ में सामान उठाना या फिर किसी सामान को पकड़ना, ठीक है, ये सब रुक जाता है। या ओवरऑल कह लें किसी व्यक्ति के मूवमेंट में जो समस्या हो जाती है उसको हम लोकोमोटर disability के अंतर्गत रखते हैं। तो दोस्तों, छठी प्रकार की दिव्यांगता है ड्वार्फिज्म, यानी कि जिसे हम बौनापन बोलते हैं, जिससे आप सभी लोग परिचित हैं। तो दोस्तों, बौनापन एक शरीर का एक विकार है, वृद्धि विकार जिसे हम बोलते हैं, और जिससे शरीर की ऊंचाई बढ़ती नहीं है उसे हम बौनापन कहते हैं। तो दोस्तों, ऐसा होता है, इसमें कुछ कैटेगरी होती है जिसका शरीर 4 फीट 10 इंच से कम होता है उनको यहाँ पर बौनेपन की कैटेगरी में रखा जाता है, यानी कि उनको ड्वार्फिज्म की कैटेगरी में रखा जाता है। और दोस्तों, आनुवंशिक विकारों के कारण बौनापन हो सकता है और बौनेपन के 200 से अधिक कारण हैं जिसके कारण ये बौनापन हो सकता है, ठीक है। तो अधिकतर जो होते हैं वो आनुवंशिक यानी कि यानी माता-पिता से संबंधित होते हैं, माता-पिता या फिर उनके घर में किसी को ये बौनेपन की प्रॉब्लम होती है तो उनके बच्चे भी वैसे ही होते हैं, ड्वार्फिज्म के शिकार हो जाते हैं, उनको हम ड्वार्फिज्म की कैटेगरी में रखते हैं। तो दोस्तों, हमारी अगली दिव्यांगता है इंटेलेक्चुअल disability, जिसको हम बौद्धिक अक्षमता बोलते हैं, यानी कि बुद्धि से रिलेटेड जो कि अक्षमता होती है। इसमें क्या होता है, जो कि ये एक ऐसी स्थिति हो जाती है जिसमें बौद्धिक कामकाज, तर्क करने, किसी चीज़ को सीखने या फिर किसी समस्या को हल करने में प्रॉब्लम होती है, या फिर ऐसे कह लें जो सेल्फ हेल्प और जो सेल्फ केयर की स्किल्स होती हैं उनके साथ प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि कपड़े धोना, कपड़े पहनना, ठीक है, खुद से खाना खाना और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें इनको प्रॉब्लम होती है। और यहाँ पर जो है इनका व्यवहार भी बदल जाता है और साथ ही साथ सामाजिक समस्याएं भी आ जाती हैं बच्चों में, तो उनको ऐसे बच्चों को इंटेलेक्चुअल disability के अंतर्गत हम रखते हैं।
तो दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है मेंटल इलनेस, जिसको हम बोलते हैं मानसिक बीमारी। तो ये एक ऐसी बीमारी है या उन बीमारियों का समूह है जो कि मन या मस्तिष्क को प्रभावित करते हैं, ठीक है। इसमें क्या हो जाता है, इसमें व्यक्ति के सोचने की क्षमता जो है वो घट जाती है, ठीक है। कोई भी कार्य करने जाता है तो उसमें ध्यान नहीं लगता है, डिप्रेशन हो जाती है, चिंता के शिकार हो जाते हैं। ऐसे लोग जो हैं वो मानसिक बीमारी यानी मेंटल इलनेस के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारी बीमारी जो है वो अपने आप अटैच होती जाती हैं और वो मेंटल इलनेस की कैटेगरी में रखे जाते हैं। तो दोस्तों अगली प्रकार की जो दिव्यांगता है वो है ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। इसको हम बहुत ही ध्यान से समझते हैं। ये एक बीमारी है जो कि संचार और व्यवहार को प्रभावित करता है। संचार यानी कम्युनिकेशन, जो हम बातचीत करते हैं, और व्यवहार तो आप जानते ही हैं जिसको प्रभावित करता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये जीवन के पहले दो वर्षों में इसके लक्षण जो हैं वो दिखाई देने लगते हैं, यानी कि दो साल तक के बच्चे जो हैं उनमें ये लक्षण दिखाई देने लगते हैं। कौन-कौन से लक्षण होते हैं, जैसे कि बच्चा अपनी सुध-बुध एकदम खोए बैठा रहता है, ठीक है, किसी से घुलना मिलना जो है पसंद नहीं करता है, ठीक है, और बातचीत में भी उसको कठिनाई होती है, एकदम शांत बैठा रहता है, उसको खेलना भी नहीं होता है, यानी कि वो अपने हम उम्र के बच्चों के साथ खेलना पसंद नहीं करता है, ठीक है, बहुत ही शांत रहता है। और जो अन्य कामकाज होते हैं जैसे कि कपड़े पहनना, खाना खाना, इस तरीके के जो काम होते हैं, खेलना या फिर अपना कार्य करना, इन सभी में उसको प्रॉब्लम होती है, तो वो बच्चे ऑटिज्म के शिकार हो जाते हैं, ठीक है। यानी जिनके व्यवहार में बहुत सारी प्रॉब्लम होती है वो बच्चे ऑटिज्म के शिकार हो जाते हैं, उनको हम ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर बोलते हैं और उनको इस कैटेगरी में रखा जाता है। तो दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है सेरेब्रल पैल्सी, जिसको हम बोलते हैं मस्तिष्क पक्षाघात। इसमें क्या होता है, इसमें ब्रेन को नुकसान पहुंचता है, यानी कि अगर हम एक एग्जांपल ले लें, जैसे कि एक्सीडेंट हो गया तो उसमें ब्रेन में चोट लग गई, जिसके कारण शरीर की मांसपेशी में प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि जैसे कि हाथ नहीं उठ रहा है, पैर नहीं उठ रहे हैं, शरीर के किसी भी मांसपेशी में वो ढीली पड़ जाती हैं, ठीक है, या फिर बहुत ही ज़्यादा अकड़ जाती हैं, ठीक है, उसमें अकड़न हो जाती है या फिर बहुत ही ज़्यादा ढीली हो जाती हैं या फिर किसी और तरीके की प्रॉब्लम हो जाती है, उनको हम सेरेब्रल पैल्सी के अंडर में रखते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये बच्चों में जो होता है वो जन्म से पहले भी हो सकता है और जन्म के बाद भी हो सकता है, ठीक है, यानी कि इसमें दोनों कैटेगरी हैं। सेरेब्रल पैल्सी अगर एक बार हो जाता है तो वो समय के साथ यानी कि टाइम के साथ और ज़्यादा ख़राब नहीं होता है, ठीक है, वो वैसे का वैसा बना रहता है। और भारत में लगभग एक हज़ार में से तीन बच्चे जो हैं वो सेरेब्रल पैल्सी से पीड़ित होते हैं। दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, जो कि अभी हाल में ही अभी जारी किया गया है और इसको बहुत सारे लोग हो सकता है ना भी जानते हों, तो इसके बारे में ऐसे समझते हैं, ये एक न्यूरोमस्कुलर एक आनुवंशिक विकारों का एक समूह है, ठीक है, जिसमें क्या होता है, इसमें मांसपेशियों की कमजोरी हो जाती है और ये एक प्रगतिशील स्थिति है। मेन बात इसकी समझिए, ये एक प्रगतिशील स्थिति है, यानी कि यह समय, समय बीतने के साथ साथ खराब होता जाता है। देखिए सेरेब्रल पैल्सी जो थी वो जो है समय के साथ खराब नहीं होती थी, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी क्या है? यानी कि जिनके मांसपेशियों में प्रॉब्लम हो जाती है और वो समय के साथ साथ और भी ज़्यादा ख़राब होती जाती है। यानी कि अगर किसी के शरीर की मांसपेशियों में प्रॉब्लम हो जाती है और वो समय के साथ साथ और भी ज़्यादा ख़राब होती जा रही है तो उसको हम मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के अंतर्गत रखेंगे, ठीक है। और ये जो मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है ये आपके यूएसए और भारत सहित कई देशों में इसको विकलांगता के रूप में माना जा चुका है और फिलहाल अभी तक मस्कुलर डिस्ट्रॉफी का कोई भी इलाज उपलब्ध नहीं है। तो ये बहुत ही खतरनाक बीमारी मानी जाती है जिसको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी हो जाता है और उसके शरीर धीरे धीरे उसका शरीर जो है वो जाने लगता है, धीरे धीरे शरीर की उसकी क्षति होने लगती है, उसको हम मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के अंतर्गत रखते हैं। तो दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है क्रोनिक न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस, ठीक है। तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड टर्म है, इसमें बहुत सारे रोग होते हैं जिनके कारण ये हो सकता है, ठीक है। तो न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस में कौन-कौन से रोग आते हैं? न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस यानी ब्रेन से रिलेटेड, जैसे कि अल्जाइमर रोग, पार्किंसंस रोग, डिस्टोनिया, हंटिंगटन रोग, न्यूरोमस्कुलर रोग, मल्टीपल स्क्लेरोसिस, मिर्गी, जिसके हम मिर्गी बोलते हैं, जिसमें झटके वगैरह आते हैं, ठीक है, इसको इसके अंतर्गत रखा गया है। तो इसमें बहुत सारे रोग हैं जिसके कारण क्रोनिक न्यूरोलॉजिकल स्थिति उत्पन्न हो सकती है और उसको इसकी कैटेगरी में रखा जाता है। तो दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटीज़, जिसे हम लर्निंग disability बोलते हैं और जिससे हम सभी परिचित हैं। इसमें क्या होता है, इसमें किसी व्यक्ति को सीखने, सुनने, सोचने, बोलने, लिखने, लर्न करने और गणितीय गणनाओं को सीखने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। और ये जो लर्निंग disability होती है इसके तीन जो है उसको तीन भागों में डिवाइड कर दिया गया है, जिसमें पहला आता है आपका डिसलेक्सिया, दूसरा डिसग्राफिया और तीसरा डिसकैलकुलिया, ठीक है। तो चलिए इन तीनों को समझ लेते हैं, ये लर्निंग disability के अंतर्गत आती हैं। तो जो डिसलेक्सिया होती है इसमें क्या होता है, इसमें किसी भी बच्चे को पढ़ने में प्रॉब्लम होती है। ऐसे बच्चे जिनको पढ़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगता है उनको हम डिसलेक्सिया के अंतर्गत रखते हैं। डिसग्राफिया में क्या होता है, इन बच्चों को जो है आ, लिखने में प्रॉब्लम होती है, यानी जिनकी लिखावट बहुत ही ज़्यादा ख़राब होती है, हैंडराइटिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब होती है, स्पेलिंग में प्रॉब्लम होती है, मतलब जब वो लिखते हैं तो वो स्पेलिंग में गड़बड़ करते हैं, अपने विचारों को कागज़ में रखने, कागज़ पर रखने में परेशानी होती है, यानी कि अगर उनसे कोई चीज़ कह दी जाए लिखने को तो उनको लिखने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे बच्चों को हम डिस्ग्राफिया के अंतर्गत रखते हैं। और डिस्कैलकुलिया एक ऐसी विकलांगता है, एक ऐसी दिव्यांगता है जिसमें अंक गणित को सीखने, संख्याओं को समझने, ठीक है, जोड़ घटाना करने या फिर इस तरीके की जो प्रॉब्लम होती है, जो गणित में प्रॉब्लम होती है, मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम होती है, उनको हम डिस्कैलकुलिया के अंतर्गत रखते हैं। तो जो तीन, तीन से छः परसेंट बच्चे जो हैं, तीन से छः परसेंट आबादी जो है वो हमारी डिसलेक्सिया से प्रभावित है।
तो दोस्तों, अगली प्रकार की दिव्यांगता है मल्टीपल स्क्लेरोसिस। तो दोस्तों, ये एक ऐसी बीमारी है जो कि हमारे बॉडी के सेंट्रल नर्वस सिस्टम को प्रभावित करती है। इससे क्या होता है, ये मस्तिष्क और शरीर के विभिन्न अंगों के भीतर सूचना के प्रभाव को रोक देता है, यानी कि मस्तिष्क के जो इन्फॉर्मेशन भेजी जाती है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के जरिए जो हमारे शरीर को इन्फॉर्मेशन भेजी जाती है वो रुक जाती है। इससे क्या हो जाता है, शरीर में थकान हो जाती है, कमजोरी, दर्द, झुनझुनी, ठीक है, और शरीर स्तब्ध हो जाता है, कठोरता हो जाती है, मांसपेशियों में ऐंठन हो जाती है, चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, ठीक है, शरीर का संतुलन जो है बिगड़ जाता है, चक्कर आने लगते हैं, दृष्टि में प्रॉब्लम होती है, यानी देखने में समस्या होती है, सुनने में समस्या हो जाती हैं, ठीक है, और अवसाद या चिंता जिसे हम बोलते हैं डिप्रेशन हो जाता है, और यौन समस्याएं भी हो सकती हैं, और मूत्राशय की समस्याएं भी हो जाती हैं। इस तरीके के कुछ लक्षण होते हैं जिनको हम मल्टीपल स्क्लेरोसिस के अंतर्गत रखते हैं। तो दोस्तों, अगली दिव्यांगता है स्पीच एंड लैंग्वेज disability. तो इस दिव्यांगता में दो तरीके के डिसऑर्डर आते हैं। पहला है आपका स्पीच डिसऑर्डर, दूसरा है लैंग्वेज डिसऑर्डर। स्पीच डिसऑर्डर जिन्हें जिन बच्चों को बोलने में समस्या होती है, यानी कि जिनकी वाक शक्ति में गड़बड़ होता है, उनको हम स्पीच डिसऑर्डर के अंतर्गत रखते हैं। इनको कई तरीके की बोलने की प्रॉब्लम आती हैं। दूसरा है आपका लैंग्वेज डिसऑर्डर, जिनको बोलते हैं भाषा विकार वाले लोगों को, जिनको वो अपने को व्यक्त नहीं कर पाते हैं, यानी कि वो भाषा में उनकी प्रॉब्लम होती है, और या फिर कह लें उनको किसी भी चीज़ को समझने में कठिनाई होती है, यानी कि अगर कोई चीज़ बोल ली जा रही है और उनको समझने में कठिनाई हो रही है तो भी उनको हम लैंग्वेज डिसऑर्डर के अंतर्गत रखते हैं। एक बात आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, इन बच्चों को यहाँ पर सुनने की समस्याओं से संबंधित ही कोई बीमारी नहीं है। लैंग्वेज डिसऑर्डर केवल भाषा को व्यक्त करने और समझने की कठिनाई होती है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अगली दिव्यांगता की तरफ, जिसका नाम है थैलेसीमिया। थैलेसीमिया का नाम आपने कई बार सुना होगा। दोस्तों, ये एक ब्लड डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है, हीमोग्लोबिन जो है वो शरीर में कम बनने लगता है, जिसके कारण लाल रक्त कोशिकाएं जो होती हैं वो कम पड़ जाती हैं, ठीक है। ये एक प्रोटीन होता है, हीमोग्लोबिन जो है एक प्रोटीन होता है जो कि ऑक्सीजन को शरीर में चारों तरफ पहुंचाता है, ठीक है। तो अगर जो हीमोग्लोबिन है वो कम बनने लगता है, जिससे जो आपकी रेड ब्लड सेल्स होती है वो नष्ट हो जाती हैं, ठीक है, जिसके कारण आपके शरीर में एनीमिया हो जाता है। तो हीमोग्लोबिन के कारण ये आपके शरीर में एनीमिया हो जाता है, जिससे आपकी त्वचा यानी स्किन जो है वो पीली पड़ जाती है, थकान हो जाती है, टायर्ड हो जाते हैं आप, मूत्र का रंग गहरा हो जाता है, यानी कि यूरिन जो है आपका वो गहरे रंग का हो जाता है। इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती हैं। तो ये एक ब्लड डिसऑर्डर है जिसको थैलेसीमिया के अंतर्गत रखा गया है। तो दोस्तों, अगली प्रकार की दिव्यांगता है हीमोफीलिया, जिससे हम सभी परिचित हैं। और इसमें क्या हो जाता है, ये एक तरीके का ब्लड डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है, रक्त का थक्का नहीं जमता है, यानी कि हम सभी जानते हैं सामान्य रूप से अगर हम कहीं कट जाते हैं, कहीं छिल जाते हैं, तो कुछ समय बाद हमारे शरीर में जो है रक्त का थक्का जम जाता है उस जगह पर और खून वहाँ पर रुक जाता है। अगर किसी को हीमोफीलिया हो जाता है, इससे क्या होता है कि उसके शरीर में रक्त का थक्का नहीं जमता है और उसका शरीर का रक्त जो है यानी ब्लड जो है वो लगातार बहता रहता है।
यानी कि उसका रक्त रुकता नहीं है, तो उसको हम हीमोफीलिया बोलते हैं। इसको भी डिसेबिलिटीज़ की कैटेगरी में रखा गया है। दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है सिकल सेल डिजीज, यानी कि सिकल सेल रोग से बोलते हैं। ये जो है ब्लड डिसऑर्डर का एक ग्रुप है, ठीक है। इसमें बहुत सारी बीमारियां होती हैं ब्लड से रिलेटेड, जिसमें क्या होता है, रक्त कोशिकाएं यानी कि जो आरबीसी आपकी होती है, रेड ब्लड सेल्स, वो गोल गोल आकार की होती हैं, आप सभी को पता है, ठीक है। रेड ब्लड सेल्स वो गोल आकार की होती हैं, लेकिन सिकल सेल डिजीज के कारण ये दराती के आकार की हो जाती हैं, यानी चंद्रमा के आकार की हो जाती हैं और फिर वो टूट जाती हैं। इससे क्या होता है, हमारे शरीर में जो ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता हो जाती है, आरबीसी में जो क्षमता होती है वो कम पड़ जाती है। इससे हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। इससे हमारे शरीर में बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाते हैं, जिनको सिकल सेल डिजीज़ के अंतर्गत रखा गया है। दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है मल्टीपल डिसेबिलिटीज़, जिसे हम बहुदिव्यांगता भी बोलते हैं। बहुदिव्यांगता जैसा कि नाम से पता चल रहा है, बहुदिव्यांगता यानी कि दो या दो से अधिक दिव्यांगता। किसी भी व्यक्ति को जो कि जिसको दो या दो से अधिक डिसेबिलिटीज़ हैं, उनको हम मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ के अंतर्गत रखते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कि किसी भी व्यक्ति को, कोई व्यक्ति है जिसको दिखाई भी नहीं देता है और उसको सुनाई भी नहीं देता है, तो उसको हम डेफ ब्लाइंडनेस की कैटेगरी में रखते हैं और उसको हम मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ के अंतर्गत रखते हैं। दोस्तों अगली प्रकार की दिव्यांगता है एसिड अटैक विक्टिम्स, यानी कि एसिड अटैक पीड़ित जो हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं, जिनके ऊपर तेजाब फेंकने के जो अपराध होते हैं। और भारत उन देशों में शामिल है जहां पर सबसे ज़्यादा एसिड अटैक्स होते हैं, ठीक है। यानी कि सबसे ज़्यादा इसमें महिलाएं शामिल होती हैं, जिन महिलाओं के ऊपर एसिड अटैक जो है होता है और उनका चेहरा या फिर उनके अन्य अंग जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं, उनको इसके अंतर्गत रखा गया है। तो इस RPWD Act जो 2016 अभी नया नया हाल में ही लॉन्च हुआ है, उनमें इनको एसिड अटैक विक्टिम्स को जगह दी गई है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले और आखिरी disability की तरफ, जो कि है पार्किंसंस डिजीज़, जिसको हम पार्किंसंस रोग बोलते हैं। इसको भी disability के अंतर्गत शामिल किया गया है। ये एक मस्तिष्क विकार है, यानी कि जो ब्रेन डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है, शरीर बहुत ही ज़्यादा कंपन करने लगता है, शरीर में जकड़न हो जाती है, चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, शरीर का संतुलन बिगड़ जाता है। देखिए जो इसके लक्षण हैं वो बहुत ही धीरे धीरे शुरू होते हैं, पर समय के साथ साथ ये और भी ख़राब होते जाते हैं। जैसे जैसे बीमारी बढ़ती है, लोगों को चलने बात करने में कठिनाई होने लगती है, ठीक है, उनको मानसिक बीमारी हो जाती है, ठीक है, उनके व्यवहार में परिवर्तन हो जाता है, उनकी नींद में समस्या होती है, यानी नींद ना आना, डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं। साथ ही साथ उनको मेमोरी में भी प्रॉब्लम होती है, यानी वो चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं, शरीर में थकान हो जाती है। इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम उनके शरीर में हो जाती हैं। तो पुरुषों और महिलाओं दोनों में पार्किंसन रोग होता है, पर पुरुषों में महिलाओं की अपेक्षा ज़्यादा होता है, ठीक है, पार्किंसन डिजीज पचास प्रतिशत ज़्यादा होता है।
तो दोस्तों, मैंने इस वीडियो के माध्यम से 21 प्रकार की दिव्यांगताओं को बहुत ही विस्तृत तरीके से बताया है और मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में संपर्क कर सकते हैं। Thank you, thank you for watching video.